कोरोना पूरी दुनिया में हाहाकार मचा रखा है भारत में भी मरीजों की संख्या दिन परती दिन बढ़ती जा रही है भारत सरकार के साथ साथ राज सरकार भी युद अस्तर पर बचाओं में जुटी हैं वहीं सरकार आम लोगों से भी अपील कर रही है कि जादा से जादा सावधानी बरते हैं और खुद के साथ साथ दोस्रों को भी करोना से बचाएं देव भूमी उत्राखन के रहने वाले और दिल्ली में रहकर अलग अलग व्यवसाई से जुड़े ये लोग करोना को हराने में अपने तरीके से लगे हैं इसी कड़ी में दिल्ली के सबसे बड़े शमसान घाट निगम बोध घाट को स्वक्ष और साफ रखने के लिए हर अभिवार को श्रमदान करते हैं अभी देश के दूसरे हिस्सों के साथ साथ दिल्ली में भी करोना का जबरदस्त प्रकोप है ऐसे में शमसान घाट आने वारे लोगों को संकरमर से बचाने के लिए पूरे परिसर को स्नेटाइज करते हैं आम लोगों की ऐसी सहवागता से कुरोना को हराना संभा होगा सिर्फ सरकार ही भरोसे ये लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती है हमारी महानमानुवी सेवा देभूम मोक्सदल निगम मोल धाट की वह सेवा की हमने 22 तारिक को स्थकलित कर दी है उसकी वज़े से हम उस सेवा को आज 21 मार्च में कर दिया है और उसमें सभी सेवा में तरवा यूर्गान नहां बहुत अच्छी तरिकी से हमने घाट को बिल्कुल साफ भुलाई करके फिरैल से सेनिराइज करके घाट को हमने काफी कुछ वान साफसवाई आज कर दी है तो सभी सेवा में तो से डिविदन है कि हमारे भारत के प्रधान मंतरी माननिये नजिद मोधी जी के आभान पर हम निकल की छुट्टी की आभान की है सस्तान ही उनके पक्चिनु पर चलेगा और इस उप्लक्स में 22 तारिक को यानि 22 मार्च को आप सभी सेव में आराम से अपने घर में रहें अपने परिवार के साथ रुजाएं इस जो एक घो बिमारी आई है भी कोरिणा उससे निपटने के लिए सभी अपने अपने घ्रोम रहें बाहर ना निकलें जो इस बिमारी से हम लर सकें इस बिमारी को बखाना है और एक भारत को एक सच प्रास्ट निर्वान है कि हमें मारा अपने लुड़ां इस बिमारा अपने लुड़ां इस बिमारी को बखाना है